हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? आई होप कि आप सब बहुत अच्छे होंगे और अपना बहुत अच्छे से ख्याल रख रहे होंगे। फ्रेंड्स, आज मैं चिकन लॉलीपॉप फ्राई की recipe आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ और उम्मीद करती हूँ कि ये आपको बेहद पसंद आएगा। अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिएगा। तो सबसे पहले मैं सारे लॉलीपॉप को बहुत अच्छे से धुल ली थी। फर्स्ट वाश नींबू के पानी से, बाकी के तीन वाश मैं सादे पानी से की थी। किसी जालीदार बर्तन पर रख के सारा पानी रिलीज़ कर ली हूँ, इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं है। अब हमें क्या करना है, इसमें कुछ मसाले ऐड करना है। ये एक किलो लॉलीपॉप के हिसाब से मैं सारा मेज़रमेंट बताऊंगी। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, दो इंच टुकड़ा अदरक का, आठ से दस हरी मिर्च और तीन गांठ लहसुन की पीस लेनी है। पेस्ट बना लेना है और सारे पेस्ट को चिकन में डाल देना है। मिर्ची आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर लीजिएगा। आप मिर्ची की ज़्यादा खाते हैं तो क्वांटिटी उसकी बढ़ा दीजिएगा। वैसे इतना इसके लिए परफेक्ट था। अब इसमें हम डालेंगे नमक। नमक मैं डाल रही हूँ डेढ़ टी स्पून। आप अपने हिसाब से नमक डालिएगा, आप जितना खाते हो। उसके बाद इसमें जाएगा चाट मसाला, तो वन टीस्पून मैं डाल रही हूँ chaat masala powder. फिर डाल रही हूँ वन टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च। उसके बाद इसमें मैं डाल रही हूँ हाफ़ टी स्पून काली मिर्च का पाउडर। आप कुटा हुआ काली मिर्च भी डाल सकते हैं। फिर ये ऑप्शनल है, food colour है, तो थोड़ा सा मैं food colour डाल रही हूँ। ये बिल्कुल भी ऑप्शनल है, अगर आप स्किप करना चाहें तो कर सकते हैं। उसके बाद मैं garam masala powder one teaspoon डाल रही हूँ और एक नींबू का रस डालूँगी। ये एक किलो चिकन के हिसाब से मैं सभी कुछ डाली हूँ। नींबू डालने के बाद बहुत अच्छे से मैश कर लेना है, मिक्स कर लेना है। और मिक्स करने के बाद फ्रेंड्स इसे क्या करना है, कवर करके एक घंटे के लिए फ्रिज में रखना है। फ्रीजर में नहीं, फ्रिज में रखना है। अगर आपके पास टाइम ज़्यादा है तो ज़्यादा टाइम के लिए रख सकते हैं। तो ये पूरे एक घंटे हो गए थे और मुझे एक घंटे के बाद ही इसे बनाना था, तो मैं बस एक घंटे फ्रिज में रखी थी। देख सकते हैं आप। अब इसमें मैं ऐड कर रही हूँ वन फोर्थ कप जाएगा इसमें besan और वन फोर्थ कप ही जाएगा इसमें corn flour. वन फोर्थ का मतलब होता है फ्रेंड्स चार टेबल स्पून, चार टेबल स्पून besan और चार टेबल स्पून corn flour. इन सभी को डालने के बाद मैं आधा चम्मच नमक डाल रही हूँ कि यानी कि हाफ टी स्पून नमक डाली हूँ। फिर इसमें डाल रही हूँ दो अंडे जर्दी के साथ। फिर इसमें जाएगा दो चम्मच chilli sauce. दो चम्मच chilli sauce डालने के बाद इसमें दो चम्मच ही जाएगा vinegar. तो ये गया दो चम्मच chilli sauce और जाएगा दो चम्मच vinegar. और इन सभी को बहुत अच्छे से मिक्स करना है। फिर इसे करना है फ्राई। तो मैं हाथों की सहायता से इसे बहुत अच्छे से मिक्स कर ली हूँ, देख सकते हैं आप। और फटाफट से हम फ्राई कर लेते हैं। तो इधर oil गर्म हो गया, बहुत अच्छे से गर्म करना है oil को और मीडियम टू लो फ्लेम पे ही इसे फ्राई करना है। हाई नहीं कीजिएगा फ्रेंड्स, वरना ये जल जाएगा ऊपर से।
ऊपर से तो लगेगा कि ये अच्छे से फ्राई हो गया, लेकिन अंदर से ये कच्चा रह जाएगा। तो आप मीडियम टू लो फ्लेम पे इसे फ्राई कीजिएगा और बहुत बचा बचा के डालिएगा। बहुत तेज़ oil ऊपर की तरफ आता है। तो सभी को मैं डाल दी हूँ और छोड़ दी थी, चमचा नहीं लगाई थी। कुछ देर बाद ये अपने आप ही पूरा छोड़ दिया था नीचे का तली। तो मैं उसके बाद चमचा लगाई हूँ फ्रेंड्स और ये बहुत आसानी से पलट गया है। आप बिल्कुल भी ज़बरदस्ती नहीं कीजिएगा। चिकन को डालने के बाद जब oil में आप चिकन डालेंगे तो चमचा बिल्कुल भी नहीं लगाना है, छोड़ देना है थोड़ी देर के लिए। लो फ्लेम पे ही अच्छे से ये तैरने लगेगा, ख़ुद हिलने लगेगा तो फिर उसे उलट पलट करके अच्छे से फ्राई कर लेना है। मीडियम टू लो फ्लेम पे फ्राई करना और देखिए कलर कितना अच्छा आया है, बहुत ही अच्छे से फ्राई हो चुका है। पाँच से सात मिनट लगेंगे फ्राई होने में, लेकिन पेशेंस के साथ आप इसे फ्राई कीजिएगा, बहुत अच्छे फ्राई होंगे। और जल्दीबाजी कीजिएगा तो फिर वही होगा, अंदर कच्चा ही रह जाएगा। तो सेकेंड बैच को भी मैं ऐसे ही फ्राई कर लूँगी उलट पलट करके अच्छा सा कलर आने तक। तो सभी फ्राई हो गए थे फ्रेंड्स, देख सकते हैं आप। बहुत ही टेस्टी, super testy बनके रेडी हो गया, ऊपर से क्रिस्पी और अंदर से जूसी। मैं आपको तोड़ के दिखा रही हूँ, अंदर से पूरी तरह से फ्राई हो चुके हैं, बिल्कुल भी कच्चे नहीं हैं। और टेस्ट का क्या ही कहना, टेस्ट बहुत अच्छा है। तो अगर आप नॉनवेज खाते हो, चिकन लवर हो तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा इसे टोमेटो केचप और हरी चटनी के साथ सर्व कीजिएगा। I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, शेयर कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए।